Hi friends, dietitian Aparna here. आजकल बहुत गर्मी पड़ रही है और गर्मी से बचने के लिए हमें कुछ ठंडा ठंडा पीने का मन करता है। तो आज हम बनाएंगे तीन डिफरेंट टाइप की Lassi, या फिर जिसको कि हम नमकीन Lassi या छाछ भी बोलते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बनाएंगे नमकीन Lassi, नमकीन छाछ। इसके लिए हमें एक कटोरी दही चाहिए। ये घर का आप दही ले सकते हैं या फिर मार्केट का लो फैट कर्ड, और आधा ग्लास पानी। इसके साथ हमें थोड़े से पुदीना लीव्स चाहिए। घर के आपके पास अगर फ्रेश हैं, नहीं तो मार्केट से आप ले सकते हो फ्रेश पुदीना लीव्स। और साथ में हम ले रहे हैं थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा, इसका हमने पाउडर बना के रखा हुआ है, तो ये हम वन फोर्थ स्पून ये डालेंगे। It is very good for digestion. और साथ में हम थोड़ा सा टेस्ट के लिए थोड़ा सा ब्लैक पेपर, थोड़ा सा सॉल्ट, टेबल सॉल्ट एंड थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट ये डालेंगे। और साथ में हमने थोड़े से आइस क्यूब्स डाले हैं। अब इसको ब्लेंड कर लेंगे और ये हमारी नमकीन Lassi, नमकीन छाछ रेडी है। अब हम बनाएंगे हाई प्रोटीन मसाला छाछ। इसके लिए हमें चाहिए दो चम्मच भुने हुए चने, आधी ग्रीन चिली हरी मिर्च कटी हुई, थोड़ा सा अदरक और साथ में पुदीना के लीव्स। अब हम इसको ब्लेंड करेंगे। ये हमारे चने का पाउडर बन गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी कर्ड, आधा ग्लास पानी और इसके साथ ही थोड़ा सा ब्लैक पेपर, ब्लैक सॉल्ट और नॉर्मल सॉल्ट और साथ में थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा। अब आइस क्यूब्स डालेंगे और इसको फिर से ब्लेंड करेंगे। ये हमारी हाई प्रोटीन छाछ रेडी है। So this is for the gym lovers. Next हम बनाएंगे Lassi, जो कि मीठी Lassi है। इसके लिए हम लेंगे कर्ड, एक कटोरी कर्ड और पानी, आधा ग्लास पानी, और इसके साथ ही थोड़े से पुदीना के लीव्स और साथ में आइस क्यूब्स और एक चम्मच चीनी। ये बेसिकली बच्चों के लिए है या फिर जिनको एकदम से इमीडिएट सोर्स ऑफ एनर्जी कभी चाहिए, आपको बहुत लो फील हो रहा है, उसके लिए। इसको ब्लेंड करेंगे एंड दिस इज़ रेडी। जो छाछ होती है वो हेल्प करती है एसिडिटी को कम करने में, कॉन्स्टिपेशन से फाइट करती है, हमारी बॉडी को ठंडा रखती है, डिहाइड्रेशन को प्रिवेंट करती है, बॉडी को डिटॉक्सीफाई करती है और इसमें बहुत से एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स भी होते हैं। साथ में कैल्शियम में रिच होती है, बीपी को कंट्रोल करती है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करती है। It is very good for diabetes and for weight loss. If you like my video, subscribe my YouTube channel and follow me on Facebook and Instagram. Thank you.